ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शांतिः शांतिः शांतिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति। ओम नमः परमात्मने हरि ओम। षष्ठम प्रश्न। अथ हैनं सुकेशा भारद्वाजः प्रपच्छ। भगवन् हिरण्यनाभः कौसल्यो राजपुत्रो मामुपेत्य एतं प्रश्नमपृच्छत्। षोडशकलं भारद्वाज पुरुषं वेत्थ, तम् अहं कुमारं ब्रुवं न अहम् इमं वेद। यदि अहम् इमम् अवेदिशं कथं तेन अवक्ष्यमिति समूलो। वा एष परिशुष्यति यो अनृतम् अभिवदति। तस्मान्न अर्हमि अनृतं वक्तुं स तूष्णीं रथम् आरूढ्य प्रवव्राज। तम त्वा पृच्छामि क्वासौ पुरुष इति। अब उसको सुकेशा भारद्वाज पूछा, भगवान कौशल के राजपुत्र हिरण्यनाभ ने मुझे समीप आकर ये प्रश्न पूछा, हे भारद्वाज, सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो? मैंने कुमार को कहा, नहीं मैं इसको जानता हूँ। यदि मैं इसे जानता होता कैसे तुम्हें नहीं बोलता। ऐसे समूल कदाचित वह सूखता है जो झूठ बोलता है, इसलिए नहीं झूठ बोलने में समर्थ हो सका। वह मौन रहकर रथ पर आरूढ़ होकर चला गया। वह तुमसे पूछता हूँ, कहाँ है पुरुष ऐसे? व्याख्या। प्रश्नोपनिषद का छठा तथा अंतिम प्रश्न भगवान पिप्पलाद से सुकेशा भारद्वाज ने किया है। वे कहते हैं कि भगवान कौशल के राजपुत्र हिरण्यनाभ ने मेरे समीप आकर मुझसे प्रश्न किया कि हे भारद्वाज, सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो? जो झूठ बोलता है वह सूख जाता है, इसलिए तब मैंने उस कुमार को कहा, मैं इसको जानता नहीं हूँ। यदि मैं इसे जानता होता तो तुम्हें कैसे नहीं बताता। तब वह हिरण्यनाभ मौन रहकर रथ पर आरूढ़ होकर चला गया। अब इस प्रश्न को मैं आपसे पूछता हूं कि कहाँ है वह पुरुष?
यहाँ पर भी हमें प्रश्न करने वाले के नाम को समझना होगा ताकि हम उसके प्रश्न को समझ सकें। अपितु यहाँ पर प्रश्नकर्ता सुकेशा भारद्वाज हैं, किंतु वास्तविक प्रश्नकर्ता हिरण्यनाभ हैं। तो हमें यहाँ पर सुकेशा भारद्वाज को भी समझना होगा और हिरण्यनाभ को भी समझना होगा। चलिए पहले सुकेशा भारद्वाज के नाम के अर्थ को समझते हैं। सुकेशा शब्द का सीधा अर्थ होता है सुंदर केशों वाला, और प्रायः लोग यहीं पर रुक जाते हैं और पूरे संदेश को नहीं समझ पाते। केशों का हिंदू ग्रंथों में बहुत महत्व है। हमारे सभी भगवानों के केशों का विवरण हमें ग्रंथों में देखने को मिलता है। जैसे भगवान शिव जटाधारी हैं, माता काली के केश खुले रहते हैं, माता गौरी के केश बंधे रहते हैं, भगवान कृष्ण के केश घुंघराले होते हैं, वहीं राधा रानी के केश चोटी में बंधे होते हैं। इन सभी विवरणों में गहरा रहस्य छिपा हुआ है। मूलतः केश हमारी मनोवस्था को दर्शाते हैं, जहां बंधे केश संयम का प्रतीक है तथा खुले केश स्वच्छंदता का प्रतीक हैं। भगवान शिव संयम में सबसे ऊपर माने गए हैं, इसलिए वे जटाधारी हैं, जबकि श्री कृष्ण सदा मुक्त हैं, इसलिए उनके केश खुले एवं घुंघराले हैं। माता काली असंयमित शक्ति है, इसलिए उनके केश सदा खुले रहते हैं, जबकि माता गौरी संयमित शक्ति है, इसलिए उनके केश बंधे रहते हैं। इसी प्रकार राधा रानी के केश चोटी में बंधे रहते हैं, जो उनके किशोरी होने का प्रतीक है, जिस आयु में कुंवारी स्त्री को संयम में रहना चाहिए। भगवान कृष्ण को केशव कहा जाता है, अर्थात वह जिसने केशी राक्षस का वध किया। केशी राक्षस एक अश्व के रूप में गोकुल में आया था। अश्व के केश सदा खुले एवं अनर्गल रहते हैं, जो मन के संयम को भंग करने का प्रतीक है। इसलिए केशी राक्षस मन के संयम को भंग करने वाला है, जिसका वध करने वाले श्री कृष्ण हैं, जो उसके पश्चात फिर गोकुल में संयम को पुनः ले आते हैं। इसलिए सुकेशा नाम से यहाँ अर्थ केवल सुंदर केशों वाला नहीं है, अपितु सुंदर केश यहाँ पर सुंदर मनोस्थिति के सूचक हैं। आइए अब भारद्वाज शब्द के अर्थ को समझते हैं। वैसे तो हमें भारद्वाज मुनि का विवरण सभी हिंदू ग्रंथों में देखने को मिलता है, किंतु भारद्वाज शब्द का मूल अर्थ हम इस बात से समझ सकते हैं कि चकवा जो एक प्रकार का पक्षी है, उसके लिए भी संस्कृत में भारद्वाज शब्द का ही उपयोग होता है। अब भारद्वाज शब्द को देखिए, इसको हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, भार प्लस द्वा प्लस ज, अर्थात दो के भार से जनित। इस प्रकार भारद्वाज शब्द का अर्थ दो के जोड़े से संबंधित है। ऋग्वेद के दूसरे मंडल के उनचालीसवें सूक्त का तीसरा मंत्र अश्विन कुमारों को चकवे के जोड़े के रूप में संबोधित करता है।
चकवा को लेकर प्राचीन काल से किंवदंती चली आ रही है कि चकवा और चकवी दिन के समय एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक एक जोड़े के रूप में रहते हैं, किंतु रात हो जाने पर वे बिछड़ जाते हैं। इसलिए चकवा के लिए कबीरदास जी कहते हैं, सांझ पड़े बीतबे चकवी दिन ही रोए, चल चकवा वह देश को जहां रैन नहीं होए। अर्थात सांझ होते समय चकवी रोती है और चकवा से कहती है कि चल उस देश को चलते हैं जहां कभी रात नहीं होती। इस प्रकार चकवा और चकवी ईश्वर तथा जीव के बीच के दिव्य प्रेम का सूचक हैं, जहां चकवा परमात्मा है और चकवी जीवात्मा है। तो भारद्वाज वास्तव में वह व्यक्ति है जिसने ईश्वर के प्रति दिव्य प्रेम को प्राप्त कर लिया है, जिसे भक्ति कहा जाता है। यह भक्ति जो प्राप्त कर लेता है वह फिर ईश्वर को बिना जाने रह नहीं सकता। इसलिए सुकेशा भारद्वाज भगवान पिप्पलाद से पुरुष को जानने के विषय में यहाँ पूछ रहे हैं। अंत में आइए अब हिरण्यनाभ शब्द के अर्थ को भी समझते हैं। तो हिरण्यनाभ वो हैं जिन्होंने सुकेशा भारद्वाज से यह प्रश्न किया। हिरण्यनाभ शब्द को हम दो शब्दों में विभाजित कर सकते हैं, हिरण्य तथा नाभ। हिरण्य शब्द का अर्थ होता है स्वर्ण और इसका अर्थ वीर्य भी होता है। वैसे तो ये दोनों एक दूसरे से पृथक प्रतीत होते हैं, किंतु वास्तव में ये दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं। स्वर्ण एक ऐसा धातु है जो सदा एक समान रहता है, इसलिए इसे आत्मा का सूचक माना गया है। यही कारण है कि राधा रानी का वर्ण स्वर्णिम है, क्योंकि वे भगवान कृष्ण से अत्याधिक प्रेम करती हैं। वीर्य के द्वारा एक जीव से दूसरा जीव उत्पन्न होता है और इस प्रकार से अव्यय आत्मा का परिवहन वीर्य द्वारा ही होता है। और आत्मा क्योंकि परिवर्तनशील नहीं है, इसलिए वह स्वर्ण के अनुरूप है। तो इस प्रकार से वीर्य और स्वर्ण दोनों एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं आत्मा द्वारा। यही कारण है कि भगवान शिव का वीर्य स्वर्ण का है, क्योंकि वे शुद्ध आत्मा हैं। तो इस प्रकार हिरण्य के गर्भ में प्रवेश से ही यह संसार उत्पन्न हुआ है, जिसका विवरण हम हिरण्यगर्भ सूक्त में देखते हैं। नाभ का अर्थ होता है केंद्र या फिर नाभि। जब हम गर्भ में होते हैं तो माँ से अपनी नाभि द्वारा ही जुड़े होते हैं। इस प्रकार हमारे शरीर की नाभि का विशेष महत्व है, क्योंकि यह ही वह चक्र है जिससे हम अपने शरीर से जुड़े हुए हैं। शरीर की नाभि से यदि जीव शरीर से जुड़ा है तो इसी प्रकार ब्रह्मांड की नाभि से ईश्वर इस संसार से जुड़ा है। अर्थात जिसकी नाभि हिरण्य है वह परम पुरुष परमात्मा है। तो जब हिरण्यनाभ ने सुकेशा भारद्वाज से पूछा कि क्या तुम सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो, तो यह मूल रूप से दर्शाता है कि ईश्वर प्रेमी से ईश्वर ने पूछा कि मुझे जानते हो क्या। अपने भक्तों से ईश्वर सदा यह प्रश्न करते रहते हैं ताकि उनको अपनी ओर आकर्षित कर सकें। सुकेशा भारद्वाज इस प्रकार से सभी प्रश्नकर्ताओं में से इस समय ज्ञान एवं भक्ति में सबसे उन्नत स्थिति में है।
ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांतिः शांतिः शांतिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति।